नमस्कार दोस्तों, Travel Diaries चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं संजय। उम्मीद करता हूं कि आप लोग जो kedarnath का यात्रा है सारे एपिसोड देखे होंगे। तो कैसे लगा वो डेफिनेटली हम लोगों को बताइएगा कमेंट सेक्शन पे। तो जैसे कि हम लोग वीडियो में बताए थे कि आज हम लोग यहाँ पे kedarnath Yatra के लिए सबसे इम्पोर्टेंट तीन जो पॉइंट है उसके ऊपर डिटेल में बात करेंगे। तो पहले मैं बता देता हूँ ये तीन चीज़ क्या है। फर्स्ट पॉइंट अपना होगा कैसे और कब जाएंगे, दूसरा कितना दिन के लिए प्लान करेंगे और तीसरा आपका बजट क्या होगा। तो इन तीन, तीन चीज़ के ऊपर हम लोग आज डिटेल में बात करेंगे। तो आप ये वीडियो पूरा एंड तक देखना, तो काफ़ी सारा इन्फॉर्मेशन आपके पास आएगा, बहुत सारा जानकारी मिलेगा। तो उसमें आप इसके बाद कोई भी टाइम पे अगर kedarnath Yatra करोगे तो वो बहुत सारा हेल्पफुल होगा आप लोगों को। और दोस्तों हम लोग ये वीडियो हिंदी में बना रहे हैं क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे। तो इसके बाद कोई भी टाइम पे अगर kedarnath Yatra कोई भी करने चाहेंगे तो ये इन्फॉर्मेशन और ये वीडियो काफ़ी आपको हेल्पफुल होगा। तो चलिए हम लोग ये तीन पॉइंट के ऊपर डिटेल में बात करते हैं।
दोस्तों पहले हम बात करेंगे कब और कैसे जाएंगे। तो दोस्तों आपको मैं बता देता हूँ, ये kedarnath का मंदिर साल में सिर्फ छः से सात महीने ही खुला रहता है, जो चालू होता है अप्रैल मई में अक्षय तृतीया के दिन से, और कपाट बंद हो जाता है अक्टूबर नवंबर में कार्तिक पूर्णिमा के बाद। तो दोस्तों इसी बीच आप लोगों को ये kedarnath Yatra का प्लानिंग बनाना है। अप्रैल मई और जून महीने में यहाँ पे ज़्यादा श्रद्धालु आते हैं, तो इधर रश ज़्यादा होने के कारण यहाँ पे जो महंगाई है वो बहुत बढ़ जाते हैं। तो अगर आप इस बीच में आने का प्लान कर रहे हो तो आपको बजट हाई लेके आना पड़ेगा। जुलाई और अगस्त महीने में बारिश ज़्यादा होने के कारण इधर रास्ता ख़राब रहता है, तो मेरा रिकमेंडेशन है कि आप इस दो महीना यात्रा नहीं करें। सितंबर और अक्टूबर महीने में यहाँ पे मौसम बहुत अच्छा रहता है, आप इस बीच आराम से प्लानिंग कर सकते हो, आ सकते हो इधर। यहाँ पे ठंड थोड़ा ज़्यादा मिलेगा, आ, वो भी अक्टूबर के एंड से, आ, बट यहाँ पे मौसम बहुत अच्छा है, इस बीच आप प्लानिंग बना सकते हो। मैं एक वेबसाइट अभी स्क्रीन में शेयर कर रहा हूँ, इसमें जाके आप देख सकते हो मंदिर का कपाट खुलने का और बंद होने का टाइमिंग क्या है। तो दोस्तों इसी हिसाब से आप प्लानिंग करके आप आ जाइए kedarnath धाम पे। अभी चलते हैं, अ, कैसे जाना है।
तो दोस्तों आप कहीं से भी आओ, आपको पहले हरिद्वार नहीं तो ऋषिकेश पहुंचना पड़ेगा। हरिद्वार आप बाई ट्रेन और रोड पहुंच सकते हो। ऑल ओवर India से हरिद्वार आने का बहुत सारा ट्रेन अवेलेबिलिटी है। और अगर आप फ्लाइट पे आ रहे हो तो नियरेस्ट जो एयरपोर्ट है वो है देहरादून में, तो वहाँ पे पहुँच के आप बाई रोड हरिद्वार नहीं तो ऋषिकेश पहुँच जाइए। उसके बाद हरिद्वार से बाई रोड आपको सोनप्रयाग तक जाना पड़ेगा। दोस्तों एक चीज़ मैं बता देता हूँ, ये सोनप्रयाग तक ही लास्ट कोई भी गाड़ी जाती है, उसके बाद कोई भी बसेस या कोई प्राइवेट व्हीकल जाने का अनुमति नहीं है। अगर डिस्टेंस देखा जाए तो हरिद्वार से सोनप्रयाग 230 किलोमीटर, देहरादून से सोनप्रयाग 250 किलोमीटर और ऋषिकेश से 210 किलोमीटर। यहाँ तक का यात्रा आप बस में कर सकते हो, आपका खुद का गाड़ी में कर सकते हो, या अगर आप कोई एजेंसी के थ्रू कोई गाड़ी बुकिंग किया तो उससे भी कर सकते हो। मैं बस का टाइमिंग बता देता हूँ। हरिद्वार से ये बस सुबह को साढ़े चार से पाँच बजे के आसपास छूटता है और उसके बाद भी बहुत सारा बसेस है जो आपको मिल जाएगा हरिद्वार रेलवे स्टेशन के नियर बाई में। पर मेरा रिकमेंडेशन है कि एकदम अर्ली सुबह का फर्स्ट बस पकड़िए, वो आपको हरिद्वार से सोनप्रयाग पहुंचा देगा। उसके बाद जो बस है, कभी-कभी क्या होता है कि हरिद्वार से रुद्रप्रयाग तक वो लेके जाते हैं, उसके बाद रुद्रप्रयाग से आपको सोनप्रयाग तक दूसरा एक बस करना पड़ेगा। दोस्तों जो बस का भाड़ा है वो तकरीबन साढ़े पाँच सौ से साढ़े सात सौ के बीच में रहेगा। वो डिपेंड करता है कि आप ऑनलाइन बुक कर रहे हो कि वहाँ पे जाके ऑफलाइन बुक कर रहे हो उसके ऊपर। शेयर टैक्सी कैब में पर हेड 1500 से 2000 रुपया लेता है और अगर कोई प्राइवेट गाड़ी आप बुक कर रहे हो तो उसके साढ़े तीन हज़ार पर डे के हिसाब से वो लोग चार्ज करते हैं। वो भी डिपेंड करता है कि आप छोटा गाड़ी ले रहे हो कि बड़ा गाड़ी ले रहे हो, उसके ऊपर डिपेंड करता है ये चार्ज। तो दोस्तों सोनप्रयाग पहुंचने के बाद आप सोनप्रयाग में रात को रुकना पड़ेगा आप लोगों को। अगर सोनप्रयाग में नहीं हो तो आप सीतापुर में भी रुक सकते हो। सीतापुर जस्ट एक से डेढ़ किलोमीटर ही आगे है सोनप्रयाग से। तो वहाँ पे आप लोग को रहने का जो बंदोबस्त है दो तीन तरीके से बंदोबस्त है। आप रूम ले सकते हो जो कि भाड़ा अराउंड आपका हज़ार से पंद्रह सौ के बीच में आएगा डबल बेडरूम। और आप लोग नहीं तो वहाँ पे डॉर्मेटरी सिस्टम है जो चार सौ रुपया पर हेड के हिसाब से लेते हैं। वहाँ पे आप लोगों को एक गद्दा, एक चादर और एक कंबल जैसा मिल जाएगा। दोस्तों अगर खाने की बात करें तो हर एक जगह पे आप एवरेजली लंच और डिनर के लिए एक सौ पचास रुपया और ब्रेकफास्ट के लिए एक सौ बीस रुपया पर हेड के हिसाब से पकड़ के चलिए। अभी आप लोगों को सोनप्रयाग से जाना पड़ेगा gaurikund by share taxi cab में, जो कि भाड़ा लेते हैं तीस रुपया पर हेड के बेसिस पे। ये पाँच किलोमीटर रास्ता है जो आपको आधा घंटे के अंदर अंदर पहुंचा देगा।
gaurikund के बाद और कोई गाड़ी आगे जाती नहीं है। उसके बाद पहाड़ियों का जो ट्रेकिंग रूट है वो चालू हो जाता है, जिसमें पैदल अगर जाएंगे आप तो आपको 16 किलोमीटर ट्रेक करना पड़ेगा। पर अभी नया जो रास्ता बना है वो लगभग 22 किलोमीटर के आसपास हो जाता है। ये रास्ता तय करने में आपको 10 घंटा लग जाएगा अगर आपका ज़्यादा ट्रैकिंग का एक्सपीरियंस नहीं है तो। तो मेरा रिकमेंडेशन यही है कि आप जितना जल्दी हो सके अर्ली मॉर्निंग यात्रा स्टार्ट कीजिए, जैसे कि मैक्सिमम 5 बजे के अंदर अंदर आप स्टार्ट कर दीजिए, तो आप शाम तक लगभग 4 बजे 5 बजे के आसपास आप पहुंच जाओगे kedarnath Temple के पास। इसके अलावा आपको इधर घोड़ा खच्चर मिलेगा, जो आपको gaurikund से kedarnath तेईस सौ रुपया भाड़ा लेगा और kedarnath टू gaurikund वापस आने में पंद्रह सौ रुपया पर हेड के हिसाब से भाड़ा लेगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता देता हूँ, ये घोड़ा मंदिर से एक से डेढ़ किलोमीटर पहले तक ही जाता है, उसके बाद आपको जो डेढ़ किलोमीटर रास्ता है वो पैदल ही जाना पड़ेगा। आप यहाँ से पिट्टू और पालकी भी कर सकते हो। पिट्टू का भाड़ा छः से आठ हज़ार के आसपास रहता है और पालकी का नौ से दस हज़ार रुपया रहता है। ये सारा भाड़ा जो है ये डिपेंड करता है कितना भीड़ है उसके ऊपर। और दोस्तों, आप Helicopter सर्विस भी अवेल कर सकते हो, जिसके लिए आपको सोनप्रयाग तक आने का ज़रूरत नहीं है। सोनप्रयाग से पंद्रह किलोमीटर पहले फाटा करके एक जगह है, वहाँ से आपको Helicopter का बुकिंग मिल जाता है। सीज़न के टाइम पे मैं रिकमेंड करूँगा कि आप ऑनलाइन बुकिंग कर लो और ऑफ सीज़न के टाइम आप इधर आके ऑफलाइन बुकिंग भी कर सकते हो। Helicopter का आपका राउंड ट्रिप का भाड़ा अप्रॉक्स छः हज़ार रुपया पर हेड के हिसाब से लगेगा। मैं अभी स्क्रीन पे Helicopter बुकिंग का एक साइट का link दे रहा हूँ, आप इधर जाके अवेलेबिलिटी चेक कर सकते हो। तो दोस्तों, ऐसे आप kedarnath धाम तक पहुँच सकते हो। दोस्तों, अभी बात करते हैं कितना दिन का ये प्लानिंग करना है। तो दोस्तों, जो Haridwar आपको पहुंचना है वो मैं आपके ऊपर चॉइस छोड़ देता हूँ। Haridwar से kedarnath होके फिर से Haridwar वापस आने में कम से कम चार दिन का प्लानिंग लेके आपको चलना पड़ेगा। उसमें ऐसा ही होगा कि Haridwar से सोनप्रयाग पहला दिन, सोनप्रयाग से kedarnath दूसरा दिन, फिर वापस आने के टाइम kedarnath से सोनप्रयाग तीसरा दिन और सोनप्रयाग से Haridwar चौथा दिन। अगर आप Helicopter सर्विस अवेल कर रहे हो तो आप तीन दिन का भी प्लानिंग कर सकते हो, पर मेरा रिकमेंडेशन है कि आप चार दिन का ही प्लानिंग करो। एक्स्ट्रा आपके पास कोई दिन रह गया तो वो आप kedarnath पे टाइम स्पेंड कर सकते हो। kedarnath मंदिर का दर्शन और आरती के साथ साथ आप उधर भैरवनाथ Temple, वासुकी ताल और आदि गुरु शंकराचार्य का समाधि स्थल भी विजिट कर सकते हो।
तो दोस्तों अभी बात करते हैं बजट के ऊपर। अप्रैल, मई और जून महीने में अगर आप जाने का प्लान कर रहे हो तो आपका उस टाइम का हाई बजट रहेगा, अदरवाइज़ आपका जुलाई से अक्टूबर तक नॉर्मल बजट रहेगा। हरिद्वार से हरिद्वार तक चार दिन का कहाँ कहाँ पे आपका खर्चा होगा उसका मैं एक लिस्ट बनाया हूँ। जैसे कि आपको हरिद्वार से सोनप्रयाग पहुँचने के लिए एक खर्चा पड़ेगा गाड़ी का। फिर सोनप्रयाग में आप पहुँच के अगर आप रात को उधर रुक गया तो आपको होटल का एक कॉस्टिंग पड़ेगा। फिर सोनप्रयाग से gaurikund जाने का एक खर्चा होगा। gaurikund से आप जब kedarnath trek करोगे उसके लिए भी एक खर्चा होगा। तो वो डिपेंड करता है आप पैदल यात्रा कर रहे हो या घोड़ा खच्चर पे जा रहे हो या Helicopter पे जा रहे हो उसके ऊपर। kedarnath पहुंचने के बाद आप उधर अगर एक रात रुक गया तो आपको उधर नाइट स्टे का एक खर्चा पड़ेगा, जो कि आप बेस कैंप पे भी रुक सकते हो जो गवर्नमेंट का है, वो मंदिर से एक किलोमीटर पहले पड़ता है। इसके अलावा आपको मंदिर के आसपास भी बहुत सारा होटल मिल जाएगा, उधर भी आप नाइट स्टे कर सकते हो। सेम आपको वापस आने के टाइम भी इसी तरीके से खर्चा पड़ेगा और इसके अलावा आपको चार दिन का लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट और चाय वगैरह का एक खर्चा पड़ेगा। तो दोस्तों ये सारा खर्चा जोड़ने के बाद अलग-अलग कैटेगरी वाइज पर हेड का कितना खर्चा आएगा, तो उस हिसाब से मैंने एक रेट चार्ट बनाया है, तो जो अभी आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है। इसमें आप देख सकते हो कि अगर आप हरिद्वार से सोनप्रयाग तक बस में ट्रैवल कर रहे हो और उसके बाद अगर आप ट्रैकिंग पैदल जा रहे हो तो ऑफ सीज़न में आपको पर हेड 5500 और पीक सीज़न में आपको 9000 रुपया खर्चा पड़ेगा। सेम चीज़ अगर आप घोड़े खच्चर पे जा रहे हो तो ऑफ सीज़न में 9500 और पीक सीज़न पे 12000 और अगर आप Helicopter का सुविधा अवेल कर रहे हो तो राउंड ट्रिप के लिए ऑफ सीज़न में 12000 और पीक सीज़न में 15000 पर हेड के हिसाब से आपका खर्चा पड़ेगा। तो दोस्तों अप्रॉक्सीमेटली आपको ये बजट लेके kedarnath Yatra करना पड़ेगा।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को काफ़ी सारा इन्फॉर्मेशन मिला है और इसके अलावा भी आपको अगर कुछ क्वेरीज हो तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन पे आप ज़रूर बताइएगा, मैं हर एक कमेंट का डेफिनेटली आंसर करूँगा। तो इस वीडियो आपको कैसा लगा ये बताइए और ये वीडियो को आप अगर अच्छा लगे हो तो डेफिनेटली इसको आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और इस चैनल पे आप लोग अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाइए, तो कि हम लोग जो नेक्स्ट वीडियो देंगे तो सबसे पहले वो आप ही के पास आएगा। और दोस्तों हम लोग एक नेक्स्ट वीडियो में kedarnath Yatra का जो ट्रेकिंग है उसके बारे में कुछ टिप्स देंगे, उसके लिए एक सेपरेट वीडियो हम लोग बना रहे हैं।
तो वो भी आप फॉलो करना उसमें आ, तो वो बहुत सारा आपको हेल्पफुल रहेगा। तो thank you for watching this video. Har Har Mahadev.